Hey guys, welcome to psych awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो परमानेंट जॉब आपके सामने आ गई है, clinical psychologist, multi rehabilitation counsellor या फिर वर्कर, और साथ में अदर पोस्ट भी है। सभी पोस्ट जो है आपकी परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है। आपकी काफ़ी कम आपको पता है कि गवर्नमेंट जॉब आती है। और जो वैके बच्चे बात कर रहे थे एनवीएस काउंसलर की वैकेंसी, देखो एनवीएस काउंसलर की वैकेंसी तेरह से चौदह जून को आनी थी, लेकिन इसलिए नहीं आई क्योंकि उसमें एज को लेकर दिक्कत आ रही है। तो मेरी भी वहाँ बात हुई थी तो वो कह रहे हैं कि एज को लेकर दिक्कत है, अभी जिससे ही एज का क्राइटेरिया उनका सॉल्व हो जाएगा तो वैकेंसी आपको ऑनलाइन देखने को मिल जाएगी एनवीएस काउंसलर की। बात करते हैं इस वैकेंसी की, ये भी आपकी परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है। आपको इसमें सैलरी जो है पैंतालीस से पचास हज़ार के करीब मिलेगी, forty five to fifty thousand per month. और एक्सपीरियंस आपने कुछ भी नहीं मांगा है, अगर आप फ्रेशर हैं तो आप इस वैकेंसी में एलिजिबल हैं। सिंपल psychology वाले इस वैकेंसी भर पाएंगे। All India Institute of Speech and Hearing, ये आपका इंस्टीट्यूट है, AIISH, All India Institute of All India Institute of Speech and Hearing, जो आपकी नाक विद ग्रेड ए में आता है। तो बात करते हैं परमानेंट जॉब की कौन कौन सी वैकेंसी है, कैसे आपको अप्लाई करना है। तो ये नंबर ऑफ पोस्ट है, फाइव टाइप की पोस्ट है इसमें। पहली है आपकी पैथोलॉजिस्ट यानी कि स्पीच लैंग्वेज, फिर आपकी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ग्रुप बी एक पोस्ट है, और जो अपर एज लिमिट है वो तीस थर्टी ईयर है, यानी कि अगर आप S C S T O B C में आते हो तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। जनरल वाले तीस साल तक भर पाएंगे। उसके बाद आपकी clinical psychologist grade two group B में आती है, ये भी ऑफिसर पोस्ट है। ई डब्ल्यू एस की एक पोस्ट है इसमें। जनरल एज क्या है थर्टी ईयर, साथ में एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा। फिर आपकी एम आर टी यानी medical record technician group C और मल्टी रिहेबिलिटेशन वर्कर या फिर इसे काउंसलर ही बोल सकते हैं हम, ग्रुप सी। और इसमें जो आपकी सैलरी मिलेगी आपको ग्रुप बी पोस्ट में लेवल छः की मिलेगी, और जो आपको ग्रुप सी है उसमें लेवल चार, लेवल चार मतलब thirty two thirty thirty two thousand per month, और लेवल छः मतलब forty five to fifty thousand per month आपको इसमें सैलरी इन हैंड मिलने वाली है। साथ में आपको इसमें अलाउंस वगैरह भी सब कुछ मिलेगा, D A T A H R A और हाउस अलाउंस सब कुछ आपको मिलेगा, क्योंकि परमानेंट गवर्नमेंट आपकी जॉब रहने वाली है। बात करते हैं पोस्ट की। पहली पोस्ट जो है आपकी ऑडियोलॉजिस्ट यानी स्पीच लैंग्वेज की है। आपने बीएससी करा हो, BSc degree in speech and hearing में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। एक पोस्ट है इसमें। एक्सपीरियंस इसमें कुछ नहीं मांगा है, फ्रेशर्स इसमें एलिजिबल हैं। बात करते हैं नेक्स्ट पोस्ट की, जो आपकी कौन सी है, जो आपकी clinical psychologist number of post one है, कैटेगरी जनरल है, थर्टी ईयर तक अप्लाई कर पाओगे। लेवल जो इसका आपका स्केल ऑफ पे है वो सिक्स है। क्वालिफिकेशन क्या मांगे देखो आपसे, आपने एमए या फिर एमएससी करी हो psychology में और साथ में आपने एक क्लिनिकल साइकोलॉजी ऐसा स्पेशल सब्जेक्ट पढ़ा हो तो आप अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। आपसे एमए क्लिनिकल नहीं मांगा है या फिर आपका स्पेशलाइजेशन क्लिनिकल में ऐसा नहीं लिखा है, सिंपल लिखा है एमए या फिर एमएससी हो psychology में, साथ में आपने clinical psychology as a special subject पढ़ा हो मास्टर्स में तो आप इसमें भर पाओगे। एक्सपीरियंस की कोई भी डिमांड नहीं है, फ्रेशर्स एलिजिबल है ओनली मास्टर के बेसिस पर। उसके बाद है क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ग्रेड टू की पोस्ट, वो भी ग्रुप बी की है, एक पोस्ट है ई डब्ल्यू एस वाले भर पाएंगे। आ, एक बार देख लेना कि ई डब्ल्यू एस में O B C S C S T भर सकते हैं या नहीं, आप वो चेक कर लेना, बट ई डब्ल्यू एस वाले तो भर ही पाएंगे। एक बार आप चेक कर लेना O B C S C S T भर पाएंगे या नहीं। आ, एक पोस्ट है जो एज लिमिट थर्टी ईयर, तीस साल है, बाकी एज रिलैक्सेशन मिलेगा S C S T O B C को। इसमें क्वालिफिकेशन क्या है आपकी, यहाँ भी वही है, एम ए या फिर एम एस सी करी हो आपने क्लिनिकल psychology यहाँ पे लिखा है एज अ स्पेशल सब्जेक्ट हो आपके पास, सिंपल सी बात है, एम ए या फिर एम एस सी करी हो in psychology with clinical psychology आपके पास, आपने एक, एक सब्जेक्ट क्लिनिकल psychology पढ़ा हो मास्टर्स में तो अप्लाई कर पाओगे। एक्सपीरियंस इसमें भी कुछ नहीं मांगा है, M M S C in psychology साथ में clinical psychology as a subject masters में पढ़ा है तो अप्लाई कर लेना।
उसके बाद है मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन, आपने ग्रेजुएट या डिप्लोमा, ग्रेजुएट और डिप्लोमा करा हो मेडिकल रिकॉर्ड में तो आप अप्लाई कर पाओगे। उसके बाद आपकी मल्टी रिहेबिलिटेशन वर्कर, ये पोस्ट भी काफ़ी अच्छी होती है, इसे आप काउंसलर कह सकते हो। एक पोस्ट जनरल की, एज जनरल की लेवल चार की जॉब है। आपने टेंथ प्लस, आपने आप ट्वेल्थ पास हो, टेन प्लस टू हो, आप साथ में आपके पास वन एंड हाफ ईयर का सर्टिफिकेट कोर्स हो मल्टी रिहेबिलिटेशन वर्कर में, किसी हॉस्पिटल से आपने करा हो, साथ में आप रजिस्टर हो रिहेबिलिटेशन पर्सनल है rehabilitation council of India 1992 के अंडर, तो अप्लाई कर पाओगे। कोई भी एक्सपीरियंस की आपसे इसमें डिमांड नहीं करी गई है। परमानेंट पोस्ट है सभी। बात करते हैं और अप्लाई कैसे करना है। देखो परमानेंट पोस्ट है आपको all the post in regular basis, सारी पोस्ट जो है वो परमानेंट है, मैंने आपको बता दिया आपको। ऑल इंडिया से आप इसमें कर पाओगे अप्लाई, पहली बात यह है। और क्या चीज़ें आपको इसमें, आपको इसमें एज का रिलैक्सेशन आराम से मिल जाएगा। और इसमें क्या मिलेगा आपको, the the scale of the pay notified as the per of level six, level six यानी forty five to fifty thousand per month salary हो जाएगी आपकी। The post carry usual allowance, आपको D A, H R A and T A सब कुछ इसमें मिलने वाला है। और क्या चीज़ें इसमें देखो, और आपको इसमें एज का रिलैक्सेशन यहाँ लिखा है S C S T O B C का। बाकी अगर आप नॉन क्रीमी लेयर तो आपको अपना सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। बाकी बाकी आपको जो फॉर्म है आपका ऑनलाइन भरना है। ग्रुप बी और ग्रुप सी की पोस्ट आपका रिटन टेस्ट होगा, प्रैक्टिकल टेस्ट भी होगा, साथ में आपकी इंटरव्यू भी इसमें होगा, क्योंकि परमानेंट जॉब है, सब कुछ ही आपका लेंगे। और अगर आप फॉर्म भर के भेजोगे ऑफलाइन तो आपको डायरेक्ट कॉल नहीं आएगी, आपका जो फॉर्म है वो पहले शॉर्ट लिस्टेड होगा, उसके बाद आपको कॉल आएगी। फॉर्म की फीस रखी गई है, बट फीस काफ़ी कम है, ये काफ़ी अच्छी बात है। हमेशा फॉर्म की फीस पाँच सौ हज़ार में होती है, बट इसमें फॉर्म की फ़ीस काफ़ी कम है। आपको दिखाता हूँ फॉर्म की फ़ीस कितनी है। और जो लास्ट डेट है फॉर्म भेजने की वो तेरह जुलाई तक अपना फॉर्म भेज देना। जो फॉर्म की फ़ीस है मैं आपको दिखा देता हूँ, फॉर्म की फ़ीस कहाँ पर लिखी है, एक मिनट रुकना, यहाँ पर कहीं मेंशन होगी फॉर्म फीस, दिखाता हूँ अभी मैं आपको, एक मिनट रुकना, एक मिनट रुकना। फॉर्म फीस कहाँ पर है चेक कर लेते हैं। फॉर्म की फ़ीस एक तो पीडीएफ में काफ़ी चीज़ दे रही है, इसमें आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना, देखो ये जनरल कैटेगरी और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के जो बच्चे हैं वो हंड्रेड रुपये का फॉर्म भरे फीस देंगे। बाकी जो एससी एसटी कैंडिडेट है वो आपके फोर्टी रुपये का देंगे। बाकी जो वुमेन और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनको कोई भी फीस नहीं लगने वाली, यानी कि जनरल एस ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को हंड्रेड रुपये का fees, S C S T male candidate को फोर्टी रुपये का फ़ी, और जो वुमेन एंड पीडब्ल्यू कैंडिडेट है उनको कोई भी फीस नहीं लगेगी। और फीस सबमिट करने का यहाँ दे रखा है एप्लीकेशन का, आप देख लेना ऐसे ऑनलाइन या ऑफलाइन या नेफ्ट से जैसे आप फीस पे करते हैं। उसके बाद आपको इसमें सारे डॉक्यूमेंट लगाने पड़ेंगे, उसको सेल्फ अटैच करना पड़ेगा और ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, आपको साथ में ये भरना पड़ेगा। इस सबको भर के आपको भेजना पड़ेगा इस एड्रेस पे, यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ है, आपको दिखाता हूँ मैं हाउ टू अप्लाई। ये देखो एड्रेस है, office of the chief administrative officer, All India Institute of Speech and Hearing, Mysore. Mysore में ये वैकेंसी है, बट ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई तो कर पाओगे क्योंकि वैकेंसी कहीं से भी हो इंडिया के अंदर से है, परमानेंट जॉब मिली आपको, पहली बात ये, तो आप इसमें अप्लाई कर लेना। इसके बाद बहुत बच्चे कमेंट लिखेंगे कि सर जॉब पहले बता दो कहाँ की है। देखो मैसूर की वैकेंसी मैसूर इंडिया में ही है और परमानेंट जॉब psychology में बहुत कम आती है, मास्टर्स आपसे मांगा है तो आपको भरनी चाहिए ये पोस्ट, ठीक है। कोई इतनी बड़ी दूर नहीं जाना आपको, सिंपल से अच्छी पोस्ट है, आपको ऑनलाइन ऑफलाइन फॉर्म भरना है और आपकी जॉब बहुत ही ज़्यादा कम आती है, आपको बता रहा हूँ परमानेंट जॉब, इसलिए आपके पास मौका है एक दो पोस्ट सोच के मत करना कि नहीं बढ़ते हैं, भर लेना, कॉल आ जाएगा इंटरव्यू के लिए या पेपर के लिए, और परमानेंट जॉब है तो सिलेक्शन आपको हो जाएगा, अच्छी सैलरी में आप क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट बन जाओगे, वो भी इतनी बड़े रेप्यूटेड गवर्नमेंट में, All India Institute of Speech and Hearing, काफ़ी बड़ा डिपार्टमेंट है ये। तो ये रहा आपका पूरा फॉर्म। एक बार इस फॉर्म का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। देखो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका लिंक जाऊँगा तो यहाँ क्लिक करना, एडवर्टीजमेंट डाउनलोड हो जाएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना और अच्छे से फॉर्म भर के भेज देना। बाकी कोई क्वेरी होगी तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लेना। बाकी जल्द मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।